नमस्कार प्यारे प्यारे बच्चों, मैं निपुण मित्तल आपका स्वागत करता हूं आपकी इस क्लास में, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं most important topic from the chapter modern physics and semiconductors. तो यहाँ modern physics और सेमीकंडक्टर्स को एक ही क्लास के अंदर हम लोग इंक्लूड करने वाले हैं, तो इसलिए बहुत अच्छे से इसको देख लेना, क्योंकि दोनों ही टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं neet exam के लिए भी। ठीक है, तो आइए जरा सा देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या देखना है। तो let's see, हमारे लिए सबसे पहले अगर हम लोग देखो modern physics की बात करें तो, तो modern physics वाला जो पार्ट है ये हमारे लिए डिवाइड हो जाता है कुछ पार्ट्स के अंदर। फॉर एग्जाम्पल अगर हम शुरुआत करते हैं इसकी, सबसे पहला टॉपिक जो हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं वो क्या पढ़ते हैं भाई, देखो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, गजब का इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसके ऊपर अलग से भी आप लोगों को वीडियो बनाकर दिया गया है कि भाई देखो ये तो छोड़ना ही नहीं है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ठीक है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बाद में matter waves, again very very important, सारी की सारी डी ब्रॉय की जो इक्वेशंस हैं सारी पता होनी चाहिए। Lambda equals to h upon m v, lambda equals to h upon p, lambda equals to h upon under root two m k E, K E की जगह क्यू वी रख दो वो वाला भी, और इसके अलावा गैसेज वाली काइनेटिक एनर्जी भी three by two K T, सारे रिलेशन याद होंगे, हमेशा फायदे में रहोगे। ठीक है, हाँ, और भाई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तो पूरा पता ही होना चाहिए। इसके अंदर आपके ग्राफ जो हैं, ग्राफ के अलावा जो जनरल इक्वेशन हम लोग लिखते हैं कि भाई एच न्यू की वैल्यू कैसे फाइव प्लस के ई मैक्स के बराबर होती है, एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन, तो इसको तो बहुत ढंग से पढ़ के जाना है, किसी हाल में इस वाले चैप्टर के अंदर गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ये तो वो वाला चैप्टर है, ठीक है, किसी हाल में कोई गड़बड़ नहीं चाहिए इसके अंदर, है ना। तो ये हो गया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। फिर आगे अपना मैटर वेव्स। अच्छा, मैटर वेव्स के बाद में जब हम लोग आगे पढ़ते हैं तो आप लोगों को देखने को मिलता है बच्चों एटॉमिक स्ट्रक्चर। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर देखो तुम लोग केमिस्ट्री में भी पढ़ते हो, फिजिक्स में भी पढ़ लेते हो, होता वही है बिल्कुल सेम, कोई ऐसा थोड़ी है कि एटम हम लोग चेंज कर देंगे। अब इसका एक्स्ट्रा सिलेबस जो होता है ना वो जेई एडवांस के अंदर होता है, जो आप लोगों को पढ़ना नहीं होता, जिसमें एटॉमिक कोलिजन वगैरह वाला जो पार्ट है वो भी हम लोग कराते हैं। तो एटॉमिक कोलिजन वगैरह और दुनिया भर की जो फालतू की चीजें हैं वो आपको यहाँ पर तो नहीं पढ़नी है, neet के सिलेबस के अंदर जो नहीं है वो आपको पढ़ना भी नहीं है। प्लीज सेलेक्टिव स्टडी कर लो, अब फालतू की इधर उधर की चीजें मत देखो। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर वाला पार्ट हो गया। इसके बाद और आगे बढ़ते हैं तो हम लोग क्या पढ़ते हैं, न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ते हैं। अब देखो भाई न्यूक्लियर फिजिक्स के अंदर आप लोगों को पूरा पता होना चाहिए कि किस तरह से आपके फिजन का प्रोसेस होता है, किस तरह से आपके फ्यूजन का प्रोसेस होता है, अल्फा बीटा गामा डी के क्या होता है। तो बेसिकली हम अभी उस चैप्टर के बारे में बात कर रहे हैं जो चैप्टर असल में आपके लिए पूरी तरह से ही इंपॉर्टेंट है, मतलब इनके अंदर आपको छोड़ नहीं सकते। तो अगर मैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात कर रहा था तो इसके अंदर देखो भाई आइंस्टीन्स इक्वेशन और ग्राफ, ठीक है। मैटर वेव्स की अगर बात करूं तो बेटा वही डी ब्रॉय वेवलेंथ, सभी फॉर्मूलाज पता होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन वाली क्या थी, अल्फा पार्टिकल वाली क्या थी, ठीक है। एटॉमिक स्ट्रक्चर ये आप लोग जानते हैं, इसके अंदर भी देखो रिडबर्ग एनर्जी के बारे में ज़्यादा पूछते हैं, और इसके अलावा hydrogen spectrum, number of spectral lines, ये सब चीज़ें आप लोगों से ज़्यादा पूछते हैं, तो मैं उनके नाम लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। न्यूक्लियर फिजिक्स के अंदर अल्फा बीटा गामा डी के, फिजन फ्यूजन, ठीक है बच्चों, है ना भाई। स्टेबिलिटी कर्व से सारी चीजें हम लोग बता सकते हैं, तो वो सारी की सारी चीजें मैं यहाँ पर एज इट इज आपके लिए लिख रहा हूँ इसलिए। तो न्यूक्लियर फिजिक्स में वो जो क्वेश्चन होता है ना, इसमें से अल्फा डीके हो गया, फिर इसमें बीटा डीके हो गया, तो वो अल्फा बीटा डीके होके फाइनली मेरे पास एटॉमिक मास क्या आया, एटॉमिक नंबर क्या आया, पूरी न्यूक्लियर इक्वेशन कैसे बनी, तो वो सारी की सारी चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और न्यूक्लियर फिजिक्स के बाद में एंड में आता है जिससे आपको सबसे ज्यादा डर लगता है, और वो है रेडियो एक्टिविटी, क्योंकि इसके अंदर थोड़ी सी आपकी कैलकुलेशंस आती हैं, राइट। हाँ, जहां थोड़ी सी भी गणित आ जाती है वहां आप लोगों की हालत खराब हो जाती है। तो जो रेडियो एक्टिविटी वाला पोर्शन है इसके अंदर देख लो भाई, हाफ लाइफ, मीन लाइफ और इनका ग्राफ, डिकेड पार्ट का, अनडिकेड पार्ट का सारा ग्राफ आना चाहिए, ठीक है ना। हाँ, ध्यान रखना, ग्राफ बहुत जरूरी है इसके अंदर, ठीक है। इसके अलावा डीके लॉ जो आप लोग पढ़ते ही हैं, है ना भाई। हाँ, यही वाला n equals to N naught E की पावर माइनस लैम्डा टी वाला, हाँ बस। फिर तो तुम्हें पता है कि ये मास के अंदर भी वैलिड है, एक्टिविटी के अंदर भी वैलिड है, किस तरह से चेंज हो जाता है डीके लॉ, ये भी आप लोगों को बता रखा है, तो सारा तो बता रखा है। तो रेडियो एक्टिविटी में कुछ चीजें याद करके चले जाना, जैसे एक हाफ लाइफ में क्या होता है, दो हाफ लाइफ में कितना बचता है, तीन में कितना बचता है, तो आपको डिकेड अनडिकेड दोनों पता होने चाहिए। दोनों पता होंगे बहुत तेजी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। हाँ, तो ये वाली चीजें परसेंटेज फ्रैक्शन जो है ना वो सब याद कर जाना। और इसके साथ साथ एक चीज और देख जाना, जिसे हम लोग क्या बोलते थे बेटा, साइमल्टेनियस डिके। इनको बहुत पसंद है साइमल्टेनियस डिके ना, बताया था ना मैंने लैम्डा इफेक्टिव की वैल्यू कैसे lambda one plus lambda two होती है, तो उन सब पोर्शंस को देख जाना, एक बार देख कर जाना है सरसरी एक बार। इसके अंदर हाफ लाइफ क्या आता है, इसमें एवरेज लाइफ क्या आता है, साइमल्टेनियस डिके के अंदर वैसे ही रिजल्ट आते हैं जैसे आर इक्विवेलेंट का आया करता था, R one R two upon R one plus R two, वैसे ही रिजल्ट इसके भी होते हैं, मीन लाइफ का भी और हाफ लाइफ का भी, ये सब चीजें आपको बता रखी है, ठीक है। तो this is all about modern physics वाला पार्ट। तो मोटा मोटा पार्ट modern physics का अगर हम देखें तो this is what is included in the part of modern physics. Modern physics से आगे बढ़ते हैं, and if we talk about semiconductors, तो बेटा देखो सेमीकंडक्टर्स के अंदर क्या होता है, आप लोगों को ऐसा बोलते हैं कि भाई सेमीकंडक्टर्स के अंदर है ना, ये भी पढ़ लो वो भी पढ़ लो, पर ये और वो पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती। सेमीकंडक्टर में सेलेक्टिव पढ़ो, एनर्जी बैंड डायग्राम पढ़ के जाओ, जिसमें आपको कंडक्टर्स, इंसुलेटर्स और सेमीकंडक्टर्स के बीच में डिफरेंस बताया जाता है by the help of an energy band diagram, जिसमें बताते हैं कंडक्शन बैंड वैलेंस बैंड की ओवरलैपिंग हो रही है, कितना उनके बीच में एनर्जी गैप है, फॉरबिडन एनर्जी गैप क्या है, बैंड क्यों बन जाते हैं, ये सारी की सारी चीजें आपको थोड़ा सा इनका आइडिया होना चाहिए। तो उधर थ्योरी वाले पार्ट से एनर्जी बैंड पढ़ लो। इसके अलावा इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स, ठीक है, थोड़ा बहुत इनका आइडिया होना चाहिए जिससे मास एक्शन लॉ आप लोग अप्लाई कर सके, है ना भाई, N E N H equals to N I square वाला, तो मास एक्शन लॉ समझ गए। ये पढ़ने के बाद में पी एन जंक्शन, तो पी एन जंक्शन डायोड और इसकी बायसिंग, ठीक है। कई बार सवाल जो है ना बेटा वो डायरेक्ट डिप्लीशन लेयर पे पूछ लेता है, भाई डिप्लीशन लेयर पतली होगी कि मोटी होगी, तो इसकी बायसिंग जो है ना वो ढंग से पढ़ लेना। इसके बाद में आप लोगों को किस पर ध्यान देना है, इसका सर्किट के अंदर कैसे यूज होता है, ठीक है ना। तो सर्किट यूजेज ऑफ डायोड, समझ में आ गई ना बात, इंपॉर्टेंट है ये सर्किट यूजेज इसका। क्यों? क्योंकि इसकी हमें पता है फॉरवर्ड बायस में कंडक्ट करता है, रिवर्स बायस के अंदर कंडक्ट नहीं करता है। तो जब कंडक्ट करता है तो हम इसकी वो प्रॉपर्टीज को काम में ले लेते हैं जिनके अंदर हम ऐसा बोलते हैं कि इसका रेजिस्टेंस जीरो हो जाता है, यानी कि ये एक शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करने लगता है। और वही जब ये आइडियल बिहेवियर दिखाता है अपना रिवर्स बायस के अंदर, तो ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करने लगता है। ये सारी चीजें आपको बता रखी हैं, दोबारा से बताई जा रही हैं, याद दिलाई जा रही हैं, जिससे थोड़ा बहुत तो तुम्हारे दिमाग में बैठे, वही वाली बात है। तो एक सर्किट यूजेज ऑफ डायोड जो है ये ढंग से पढ़ लेना, इसका क्वेश्चन आता है, आप लोग गलत करके आता हो, ठीक है, बहुत ध्यान से। फॉरवर्ड बायसिंग रिवर्स बायसिंग के अंदर भी ये वाली बातें ध्यान रखना कि रिलेटिवली पॉजिटिव रिलेटिवली नेगेटिव के कंसेप्ट जो हैं, जो आपको बताए हैं उन वाले कंसेप्ट्स के बारे में बहुत ढंग से ढंग से देख कर जाना उसको। पॉजिटिव ज्यादा है कि नेगेटिव ज्यादा है, कहाँ पॉजिटिव देने से कैसे बायस होता है, कहाँ नेगेटिव देने से कैसा बायस होता है, ये सब पता होना चाहिए अच्छे से। नहीं याद होगा तो अब तुम्हारी गलती है, हमारी नहीं है, हम तो पढ़ा चुके हैं, ठीक है, हमने सब बताया है, है ना। अब गलती मत बोलूंगा मैं तो क्या बोलूंगा, तुम नहीं करके आओगे आता हुआ सवाल भी जो क्लास में करा दिया तो। तो सर्किट यूजेज हो गया बेटा डायोड का। इसके अलावा जो इनकी मोबिलिटी के ऊपर सवाल आता है ना, जिसमें मोबिलिटी वीडी है ना, electric field VD equals to mu E, इन सब का जो क्वेश्चन आता है जिसमें मोबिलिटी ऑफ होल्स अलग, मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अलग वाला पार्ट काम आता है, उस वाले पार्ट को एक बार देख लेना, ठीक है। मैं यहां लिख देता हूं मोबिलिटी ठीक, फिर इनकी forward backward characteristic, F B R B characteristic बहुत आसान होती है। ठीक है, छोटे छोटे से छोटे छोटे डिफरेंस होते हैं जिनसे आपसे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। डिफ्यूजन करंट कौन सा होता है, ड्रिफ्ट करंट कौन सा होता है, एवलांच क्या होता है, जेनर ब्रेकडाउन क्या होता है, तो ये सब पता होना चाहिए। ठीक है, तो जेनर एंड एवलांच समझे? हाँ, पता होना चाहिए सब, कौन से डायोड के अंदर जेनर होता है, किसके अंदर आपके एवलांच आता है, क्यों आता है एवलांच, डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट के पीछे कारण क्या होते हैं, कौन मेजोरिटी कैरियर कब होता है, कौन माइनॉरिटी कैरियर होता है। नहीं पता होगा नहीं होगा सवाल, है ना। हाँ, ये वाली बात पक्की बोल रहा हूं। तो जेनर और एवलांच के बारे में बात हो गई। Zener is a voltage regulator, Zener diode is a voltage regulator. इनको बस देखना होता है, आधे आधे पन्ने के कंसेप्ट होते हैं छोटे छोटे से, ठीक है। और उसके बाद में इनका यूजेज किसकी तरह, रेक्टिफायर की तरह। तो आउटपुट कैसी मिलती है रेक्टिफायर से, ये आपको पता होना चाहिए। मतलब कि रेक्टिफायर कौन कौन सा, full wave, half wave, bridge के बारे में पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। ये सब खत्म होने के बाद में एंड में इस चैप्टर के कौन आता है, आपके ट्रांजिस्टर आते हैं, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर्स के अंदर देखो ज्यादा दिमाग मत लगाना, क्लासों के अंदर कई बार हमें कॉमन बेस, कॉमन कलेक्टर सब कुछ पढ़ा दिया जाता है, ज्यादा कुछ उसके अंदर पढ़ने की जरूरत नहीं है। कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे आप बस, ठीक है बेटा, कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे। इसके अलावा जो रिलेशन होता है अल्फा का, बस वो आपको पता होना चाहिए, मतलब करंट गेन और वोल्टेज गेन, ठीक है। तो आप लोग करंट गेन के बारे में पढ़ लेना, वोल्टेज गेन और पावर गेन, बस। तो हर किसी चीज का जो गेन है वो बेसिकली उसकी एफिशिएंसी होती है, मतलब output upon input, output upon input और आउटपुट अपॉन इनपुट पावर में कर दोगे तो पावर गेन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बहुत ज्यादा आप लोगों को दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन पढ़ें चुपचाप से, और जो एम्पलीफायर सर्किट है कैसे उसके अंदर हमें आउट ऑफ फेज आउटपुट मिलता है इसके बारे में पढ़ लें। हम लोग कैसी इनपुट देते हैं और फाइनली आउटपुट हमें कैसा मिलता है, क्या वो आउट ऑफ फेज होता है इनपुट से, और उसकी वेवफॉर्म कैसी होती है, बस इतनी चीजें देखकर चले जाना, it is more than enough, ठीक है। पीवाईक्यू जरूर से देख लेना जिससे आपको आइडिया हो जाए किस तरह का पीवाईक्यू यहां से आता है। सेमीकंडक्टर के अंदर ही हम लोग इंक्लूड करके रखते हैं किसको बेटा, लॉजिक गेट्स को। तो ये तो फ्री मार्क्स हैं देखो, है ना, logic gates are basically free marks. अगर आप लोग ढंग से पढ़ के चले गए तो हो जाएगा। तो इनकी आदत ये है कि अलग-अलग तरह के गेट्स के बारे में आप लोगों से पूछ लें। तो एक बार देखो, मैं जानता हूं तुम लोगों को कि सारे ही गेट्स इंपॉर्टेंट होते हैं, नॉट और एंड, ये तो बेसिक है ही सही। फिर इसके बाद में आपके कौन से आ गया बेटा, नैंड आ गया, नैंड के बाद में कौन आ गया, नॉर आ गया। ये तो सब इंपॉर्टेंट है ही सही। एक दूसरे का रियलाइजेशन किसका कैसे करना है, ट्रुथ टेबल क्या होती है, इसके अंदर वेवफॉर्म एनालिसिस के क्वेश्चंस देखना मत भूलना, मैंने क्लास में करवा रखे हैं, डरना मत। तो वेवफॉर्म एनालिसिस जो है ना बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है आपके लिए, ठीक है। तो वेवफॉर्म का एनालिसिस जरूर से इसके अंदर देख लेना। वेवफॉर्म एनालिसिस के अलावा लॉजिक गेट से आपके जो एक्सॉर गेट होता है वो, और जो आपका एक्सनॉर गेट होता है वो, इनको जरूर देख लेना। पहले भी सवाल आया हुआ है, आगे भी आ सकता है, इनका कोई भरोसा नहीं है। एनसीईआरटी में हो नहीं हो, कई बार ये इधर उधर की चीजें भी दे देते हैं आंसर, ठीक है। इतना देखकर चल जाना बहुत है, more than enough from the part of logic gates. अच्छा, असल में है भी इतना ही, ज्यादा कम क्या करना है इसके अंदर, छोटा सा ही टॉपिक है, आधी पौनी सी क्लास का। आशा करूंगा कि एक बार पढ़ने के अंदर ही सब कुछ खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो finally modern physics semiconductors logic gates वाले पार्ट के बारे में अभी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। I expect कि इस पोर्शन से आप लोगों का कोई भी सवाल जो है वो गलत ना हो और आप लोग खूब अच्छा अपना पेपर करके आए, ठीक है। चलो तो मिलते हैं, bye bye, see you, take care, sayonara and जय हिंद।